हलो फ्रेंड वेलकम बैक टू माई चैनल मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है तो आज मैं आपके लिए एक नई रेस्पी लेके आई हूं यह रेस्पी बहुत ही आसान है और इसे आप जब मर्जी आप बना सकते हो जब भी आपको भूख लगे आप बहुत आसानी से इ सकते हैं आप भी खा सकते हैं तो चलिए फिर बनाना सुरू करते हैं आपको यह रेस्पी अच्छी लगेगी तो लाइक करना शेयर करना कॉमेंट करना और सब्क्राइब करना न भूलना है ब्रेड पिजा टोस्स बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहां पर जो जो चीजें या पिजा सॉस मिलता है वह भी ले सकते है या कोई सी भी सॉस बगरा लगा सकते हो यहां पर बटर प्याज सिम्ला मिश्च तमटर कॉंस और यह कुछ मसाले हैं जो इसमें पढ़ेंगे यह चिली फ्लेक्स यह औरिगेनो यह काली मिर्च यह काला नमा और यह चाट मसाला तो चलिए बनाना सुरू करती हूं सबसे पहले हम ब्रेड लेंगे और बटर लगाएंगे अब हम इसमें चट्नी लगा देंगे इसको सारे में फैला देंगे अब हम इसमें प्याज डाल देंगे अब तमटा डाल देंगे अब इसमें सिमलमिच डाल देंगे इस तरीके से डालने से आपका जो पिजाब है वो आपका बहुत अच्छा लगेगा देखने में बहुत सुन्दा लगे और खाने में तो अच्छा ही होगा उपर से कॉंस डाल देंगे आपको अगर डालना हो तो डाले नहीं डालना हो तो नहीं भी डाल सकते हैं आपकी मर्जी है अब इसमें हम मसाला उपर से छिड़केंगे सबसे पहले काली मिर्च काला नामा चाट मसाला और इगेनो और चिली फ्लेक्स अब हम इसमें उपर से चीज से गार्निस कर देंगे हमारा पहला टोस्त त्यार है इसी तरीके से हम एक एक करके सब को बना लेंगे हमने यहां पर सारे स्लाइसीज को बना लिया है अब हम इसे पकाने के लिए जाएंगे मैंने यहां पर कडाई यूज करी है आप चाहें तो आप तवे पी भी बना सकते हैं बस इसको कडाई हो चाहें तवा हो इसको हमने ढग के पकाना है हम यहां पैन को बटर से क्रीस कर लेंगे और एक एक करके स्लाइस को कडाई में रखेंगे और इसे डखकन लगा देंगे कम से कम कम आज पर दो मिनिट के लिए पकाएंगे दो मिनिट हो चुकिया अब हम इसे देखेंगे एक एक करके हम सबको सेक लेंगे तो लेजिए त्यार है हमारा ब्रेड पिजा टोस्ट आई होप आपको अच्छा लगेगा अच्छा लगेगा अच्छा लगेगा अच्छा लाइक कर देना सब्क्राइब भी कर देना तो मिलती हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए बाए